हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? black swan event, आजकल इसके बारे में चर्चा थोड़ी सी बढ़ गई है एंड ये सब कुछ हुआ है आरबीआई की वजह से, बेसिकली इसकी वजह से। So let's discuss what is black swan event. But आगे चलने से पहले आप इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। black swan event, काला हंस, बेसिकली ये वो इवेंट है जिसको प्रेडिक्ट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। It's very difficult to predict black swan event. And जब भी इस तरह का इवेंट होता है ये बहुत ही बड़ा नुकसान करवाता है या फिर बहुत ही बड़ा फायदा करवाता है। एंड इस तरह के इवेंट को प्लान करना, प्रेडिक्ट करना वो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। पास्ट के कुछ black swan events हैं जैसे कि Y2K Problem, 2008 का financial crisis, 26/11 का अटैक, 9/11 का अटैक एंड रिसेंट में कोविड क्राइसिस, ये black swan events हैं। एंड ये सारे वो इवेंट हैं जिनको प्लान करना या प्रिडिक्ट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था, स्टिल ये इवेंट्स हुए एंड इसकी वजह से मार्केट में कार्नेज आ गया था। अब रिसेंट में आरबीआई ने बोला है दैट एफआईआईज ये इंडियन मार्केट से 100 बिलियन डॉलर वर्थ की इन्वेस्टमेंट को बेचकर पैसा इंडिया से बाहर ले जा सकते हैं एंड ये इवेंट black swan event हो सकता है। सो, क्या रियलिटी में एफआईआईज की सेलिंग ये black swan event है? I don't think so. Reason being, आप पहले ही प्रिडिक्ट कर रहे हो दैट हो सकता है एफआईआईज इंडियन मार्केट से 100 बिलियन वर्थ की इन्वेस्टमेंट को बेचकर पैसे को बाहर ले जाएं। आई मीन, आप तो ऑलरेडी प्रिडिक्ट कर पा रहे हो एंड ऐसा भी नहीं है दैट ये एकदम से होगा। एफआईआईज की सेलिंग पिछले काफी लंबे टाइम से कंटिन्यूसली चलती आ रही है। एंड अगर आप एक्सपर्ट की सुनो एंड अगर आप इकोनॉमिक न्यूज देखते हो, ये पास्ट के कुछ इवेंट का रिजल्ट है एंड फ्यूचर में भी ये कंटिन्यू हो सकता है। दैट मीन्स अगर आप ठीक से प्लान करो तो फ्यूचर में आउटकम थोड़ा सा डिफरेंट भी हो सकता है। हो सकता है एफआईआई इतने बड़े अमाउंट की सेलिंग ना करें एंड ये black swan event बिल्कुल भी नहीं है बिकॉज इसको आप ऑलरेडी प्रेडिक्ट कर रहे हो एंड आपको पता है दैट फ्यूचर में ऐसा कुछ हो सकता है। एंड black swan event के लिए सबसे पहली कंडीशन यही है, it's next to impossible to predict a black swan event. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.